हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर। दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे समीकरण को हल करना। कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेंगे जिसमें समीकरण को हल करने का प्रोसेस देखेंगे। आशा करता हूं आप पूरा वीडियो जरूर देखेंगे ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, एक बट्टा तीन एक्स प्लस पाँच इज इक्वल टू छः, इस तरह से क्वेश्चन दिया गया है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो मात्र चुटकी बजा करके एक सेकेंड में आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए एक बट्टा तीन एक्स दिया हुआ है, पाँच को आगे कर सकते हैं, प्रोसेस चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं, पाँच और ये है आपका x, और इस तीन को ले जाकर के मल्टीप्लाई कर दीजिए। छः में से पाँच माइनस करेंगे तो एक आएगा और तीन जाके मल्टीप्लाई होगा तो कितना आ गया आपका x is equal to तीन। तो मात्र सेकेंडों में आप इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। दूसरा नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, थोड़ा दशमलव वाला क्वेश्चन है। दशमलव वाला सॉल्व करने में थोड़ा सा टफ होता है, लेकिन फिर भी इसको हम आसान तरीके से सॉल्व करेंगे। आइए देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। दिया हुआ है 0.6 माइनस इतना इतना इतना, दिख ही रहा है आपको कैसा क्वेश्चन दिया गया है। इसको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले सारे नंबर को नंबर की तरफ लेके चले जाएंगे और एक्स वाले टर्म को अलग कर लेंगे। तो एक्स वाले टर्म को यहीं पर रखिए तो ये हो जाएगा 1.2x, माइनस के साथ है, इसको आगे लेके चले जाइए तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस तीन तो है ही ऑलरेडी, तीन ये आगे जाएगा तो माइनस तीन बनेगा और प्लस जीरो पॉइंट सिक्स आगे जाएगा, यहाँ पे प्लस का सिंबल होगा, कुछ सिंबल नहीं तो प्लस का सिंबल, तो ये भी बन जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स। इस तरह से अब देखेंगे ना इसको तो ध्यान से समझिएगा, इसको प्लस करेंगे तो प्लस करने का प्रोसेस क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए तीन दशमलव जीरो बढ़ा लेंगे, लाइक में सबको बदल लिया जाता है सबसे पहले, यही गलती हो जाता है, तीन तीन छः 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 बारह कोई कोई लिख देता है, तो ऐसे नहीं करना है आपको, तीन दशमलव जीरो लाइक में बदलेंगे क्योंकि दशमलव के बाद यहाँ पे एक अंक दिख रहा है तो आप में सब में एक एक अंक पे दशमलव लगा लेना है, एक अंक बन दशमलव लगा के एक जीरो बढ़ा लिया, फिर इसमें भी वही प्रोसेस करेंगे, दशमलव लगा के जीरो, फिर इसमें भी वही प्रोसेस है, ये इसमें तो है ही पहले से ऑलरेडी। अब सब में माइनस दिख रहा है, माइनस माइनस माइनस, तो सबको प्लस कर लीजिए, छः तीन तीन छः, दशमलव यहाँ पे लिख लीजिए माइनस, तो कितना आ गया ये, तो माइनस एक दशमलव दो एक्स बराबर माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स आ गया। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस बारह को नीचे लेके चले जाना है, माइनस से चाहे तो आप माइनस यहाँ पे कैंसिल आउट कर सकते हैं, ये बारह नीचे चला जाएगा, बारह है नहीं वन पॉइंट टू है तो वन पॉइंट नीचे चला चला जाएगा, तो x is equal to कितना आ गया ये आपका six point six by one point two. अब आप दोनों में पॉइंट सेम अंक पे देख रहे हैं तो एक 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 डिजिट पे है, इधर से देखा जाता है, एक डिजिट पे इधर, एक डिजिट पे, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल भी कर सकते हैं, बट आप टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर नीचे एक एक जीरो से, एक एक अंक पे है तो एक एक जीरो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपको कितना मिल जाएगा, तो ये मिल गया आपको छह सौ साठ, एक अंक पे दशमलव लगाइए, और ये एक सौ बीस, एक अंक पे दशमलव लगाइए। इसी को बोलेंगे हम ना सिक्सटी सिक्स बाई ट्वेल्व, बस इतना। अब ये कटेगा क्या, छः के टेबल से कट जाएगा, छः एक अन्य छः, छः एक अन्य छः, छः दूनी बारह, यानी x is equal to आपको कितना मिला दोस्तों, तो ग्यारह बटा दो मिला। ग्यारह बटा दो को तो आप भाग कर ही सकते हैं, तो दो पच्चे दस और फिर दो पच्चे दस, यानी x का वैल्यू आपको कितना मिल गया, तो 5.5। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आया होगा। कहीं कोई त्रुटि है कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अलग है, फ्रैक्शन के रूप में दिया गया है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो x को सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, x की तरफ पक्षांतर कर लेंगे और नंबर को नंबर की तरफ कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है ना, सीधे सीधे लिखेंगे तीन एक्स बटा सात, और ये माइनस है ना तो इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस एक्स बटा सात, ऐसे लिख लेंगे, इज इक्वल टू ये तीन है तो लिखेंगे तीन और माइनस है तो प्लस पाँच, ऐसे लिख लिया हमने। अब देखेंगे दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, सात और सात, तो हम लिखेंगे सात। अब देखिए यहाँ पे सात है ना, तो सात एक अन्य सात, तो यहाँ पे एक से मल्टीप्लाई कीजिए तो एक तिहाई तीन, तीन एक्स हो जाएगा। ठीक है, एकदम बाई प्रोसेस कर रहे हैं, नहीं तो तीन एक चार, चार बट्टा चार एक्स बट्टा सात लिख देते सीधे सीधे। सात एक अन्य सात, तो यहाँ पे भी एक से मल्टीप्लाई कीजिए, वन एक्स जा वन एक्स, और यहाँ पे देखेंगे ना तो पाँच तीन आठ। कंफ्यूजन है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तीन गो एक्स और एक गो एक्स कितना होगा, तो चार गो एक्स ना होगा, चार गो एक्स बटा सात इज इक्वल टू आपको मिल गया आठ। बाई क्रॉस कर दीजिए अब यहाँ पे, तो अब सीधे सीधे आपको करना क्या है, तो बाई क्रॉस करना है। थोड़ा इधर ही देख ले रहे हैं हम लोग, तो x बराबर आपको कितना मिल जाएगा, सात ऊपर जाएगा मल्टीप्लाई होगा, तो आठ गुणे सात, अब बट्टा में लिखेंगे ये चार नीचवा आएगा तो चार, चार दूनी आठ, तो x बराबर कितना मिल गया आपको, सात दूनी चौदह। यही आपका आंसर है। फ्रैक्शन का ये क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन सॉरी समीकरण वाला ये क्वेश्चन आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। समीकरण का ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी दिख रहा है लेकिन है एकदम आसान। आइए करते हैं इस क्वेश्चन को। तीन से इस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन पचे पंद्रह, तो पंद्रह एक्स, और तीन सत्ते इक्कीस, तो ये इक्कीस, ये एक साथ है। फिर ये देखेंगे तो इसका एक साथ मल्टीप्लाई करेंगे, दो नवा अट्ठारह, तो लिख लेंगे अट्ठारह एक्स और माइनस ग्यारह दूनी बाईस बराबर। अब इसका इसमें मल्टीप्लाई कर लेंगे, इसमें नहीं करना है याद रखिएगा, बस ब्रैकेट में ही करना है चार का, चार वटे बत्तीस, तो बत्तीस एक्स और माइनस चार सत्ते अट्ठाईस, तो ये हो जाएगा अट्ठाईस, और माइनस पाँच को सिंपली इस तरह से लिख लीजिए। अब अगर मैं इसको सॉल्व करेंगे ना तो क्या आएगा, पंद्रह एक्स और अट्ठारह एक्स, पंद्रह पंद्रह तीस तीन तैंतीस, तो तैंतीस एक्स, तैंतीस एक्स लिख लीजिए यहाँ पे। और माइनस, देखिए माइनस इक्कीस और माइनस बाईस कितना होगा, माइनस तैंतालीस हो जाएगा। कंफ्यूजन है कोई, कोई भी कंफ्यूजन रहे कमेंट करके जरूर बताइएगा, सुधार करने का जरूर हम प्रयास करेंगे दोस्तों। बत्तीस एक्स अट्ठाईस माइनस और माइनस पाँच कितना होगा, तो दोनों माइनस माइनस है तो दोनों को जोड़ दीजिए और माइनस का सिंबल लगा लीजिए। अट्ठाईस गो और पाँच गो तैंतीस, तो लिख दीजिए तैंतीस यहाँ पे। अब नंबर को नंबर की तरफ, एक्स को एक्स की तरफ कर लीजिए, तो तैंतीस एक्स और माइनस बत्तीस एक्स अब बराबर कितना है आपका, तो माइनस तैंतीस है ये, ठीक है, और तैंतालीस आगे जाएगा तो प्लस हो जाएगा, प्लस तैंतालीस। अब देखिए तैंतीस एक्स में से एक बत्तीस एक्स को निकाल दीजिए तो को गो बचेगा, एक ही एक्स ना बचेगा। और यहाँ पे माइनस तैंतीस और प्लस तैंतालीस, एगो प्लस है एगो माइनस है, तो आपको माइनस ही करना है, तो माइनस कर लीजिए। तैंतालीस में से तैंतीस माइनस करेंगे दस आएगा, और चूंकि प्लस सिंबल है तो प्लस का सिंबल लगेगा जो कि लगाएंगे नहीं, तो यही आपका आंसर हो गया दोस्तों। क्वेश्चन कैसा लगा, देखने में टफ था लेकिन मात्र चार पांच स्टेप में ही आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। कहीं त्रुटि है एकदम बिंदास होकर के आप कमेंट कीजिएगा कि यहाँ पे त्रुटि है या यहाँ पे समझ में नहीं आया है, एकदम बिंदास होकर के आप कमेंट कीजिए दोस्तों। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में कहा गया है ना, किसी संख्या के पांच गुने में से उसका तीन गुना घटाने पर शेषफल अट्ठारह है, वह संख्या है। माना संख्या बराबर एक्स, माना लिख लीजिए, माना संख्या बराबर, एकदम बेसिक से पढ़ रहे हैं तो बेसिक एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए, संख्या बराबर एक्स। अब प्रश्नानुसार देखिए क्या कह रहा है, प्रश्नानुसार किसी संख्या के पांच गुने में से, इस संख्या के पांच गुने में से, पांच गुना मतलब पांच एक्स में से उसका तीन गुना घटाने पर, इसी संख्या का तीन गुना घटाने पर हमको शेषफल क्या मिलता है, अट्ठारह मिलता है। तो सबसे पहले तो आपको equation बनाना सीखना पड़ेगा, तो equation इस तरह से आप सिंपली बना लेंगे। equation जब बन गया ना तो समझ लीजिए आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो equation बनाने में ही बहुत से बच्चों को दिक्कत आती है, परेशानी आती है। तो आप बबुआ क्वेश्चन में equation बनाना सीख लीजिए, नहीं तो आगे जाकर के बहुत ही दिक्कत होगी, ठीक है। तो ध्यान रखिए इस बात को। तो पाँच एक्स में से तीन गो एक्स घटाएंगे बाबू तो कितना आएगा, तो पाँच एक्स में से तीन गो एक्स घटाएंगे बाबू तो आपका आएगा दो एक्स, ठीक है। और दो गो एक्स बराबर कितना हो गया, अट्ठारह। अब बाबू आप लोग जानते हैं कि दो गुणे एक्स बराबर अट्ठारह, तो गुणा है तो आगवा जाएगा तो क्या बनेगा, भाग बनेगा। तो एक्स बराबर कितना हो गया, अट्ठारह। अब भाग का मतलब नीचवा दो लिखा जाता है, तो अट्ठारह बट्टा दो हमने लिख दिया। तो अब इसको काटेंगे तो दो नवा अट्ठारह, तो एक्स बराबर कितना आ गया, तो नौ आ गया। इसी क्वेश्चन को करने में कितने बच्चों को पसीने छूट जाते हैं। आप इस क्वेश्चन को एकदम आसान तरीके से इस तरह से equation बनाना सीख लीजिए और क्वेश्चन को सिंपली लगा लीजिए।
आशा करता हूँ ये पांचों क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। कहीं पर भी कोई दिक्कत है, कहीं पर भी कोई परेशानी है, कहीं पर कोई त्रुटि है, एक कमेंट जरूर कीजिए ताकि हमको समझ में आए कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। वीडियो पसंद आया है दोस्तों के साथ शेयर तो जरूर कीजिएगा, लेकिन लाइक भी कर दीजिएगा ताकि थोड़ा सा मोटिवेशन बने। और अगर मैं दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो आपसे हाथ जोड़ करके विनती है कि चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ इसी तरह के नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.